तो कैसे हो आप सब लोग? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने कवर किया था अपने ग्लाइकोलिसिस को, और आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे अपने citric acid cycle के बारे में। और देखो जो हमारा citric acid cycle है ये हमारा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से आप लोग को पाँच नंबर, सात नंबर और दस नंबर में अक्सर ही क्वेश्चन देखने को मिलते रहते हैं। तो ये टॉपिक आप लोग को बहुत ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। तो आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए और हम लोग अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखो यहाँ पे जो हमारा citric acid cycle है, तो इसमें हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ समझ लेते हैं कि जो हमारी citric acid cycle है ये हमारी कोई नई साइकिल नहीं है। मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ पे कोई नया स्टेप है, बल्कि जो हमारा ग्लाइकोलिसिस हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था उसी का फर्दर स्टेप है, यानी उसी के आगे की प्रोसेस है हमारी citric acid cycle. देखो यहाँ पे बिल्कुल सिंपली समझो, ग्लाइकोलिसिस के अंदर क्या हो रहा था, जो हमारी ग्लाइकोलिसिस था तो यहाँ पे क्या हो रहा था, हमारा जो ग्लूकोज है, ठीक है, तो ग्लाइकोलिसिस हमारी यहाँ पे टेन स्टेप की प्रोसेस थी और इन टेन स्टेप में क्या हो रहा था, मेनली हमारा जो ग्लूकोज है वो किस में कन्वर्ट हो रहा था, हमारा पायरुवेट में। और ये सारी चीज़ें हमारी कब हो रही थी, हमारी एरोबिक कंडीशंस के अंदर, यानी कि जब यहाँ पे हमारी ऑक्सीजन की सप्लाई हो तो हमारा क्या हो रहा था, हमारा ग्लूकोज जो है पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा था। और अगर मान लो बात करें हम लोग जो है अनएरोबिक कंडीशंस की, यानी कि मान लो अगर हमारी ऑक्सीजन की सप्लाई ना हो तो ये जो हमारा पायरुवेट है ये हमारा फर्दर जाके जो है किसमें, लैक्टेट में कन्वर्ट हो जा रहा था। लेकिन यहाँ पे देखो हम लोग मेनली बात करेंगे अपने एरोबिक कंडीशंस की, ठीक है, यहाँ पे अनएरोबिक का हमारा कोई काम नहीं है और लैक्टेट का भी कोई काम नहीं है। तो यहाँ पे जो हमारा पायरुवेट है, अब होगा क्या, ये जो पायरुवेट है ना यही हमारा आगे जाके जो है हमारे citric acid cycle के अंदर पार्टिसिपेट करने वाला है। अब कैसे करने वाला है तो इन सारी चीज़ों को जब हम लोग अपना साइकिल देखेंगे तो समझेंगे। बाकी एक मोटी मोटा बात आप लोग समझ गए कि जो हमारी, अच्छा देखो यहाँ पे एक चीज़ और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है कि जो हमारे ग्लाइकोलिसिस है ये तो हमारी एरोबिक और अनएरोबिक यानी कि ऑक्सीजन की सप्लाई हो तब भी हो रही है, नहीं हो तब भी हो जा रही है। लेकिन जो हमारी citric acid cycle है ये हमारे सिर्फ और सिर्फ जो है एरोबिक कंडीशंस के अंदर ही होती है, यानी कि यहाँ पे जो हमारा पायरुवेट है यही हमारे citric acid cycle में पार्टिसिपेट करता है। हमारा लैक्टेट का citric acid cycle से कोई भी लेना देना नहीं है, यानी कि ये जो है हमारी एनारोबिक कंडीशंस के अंदर नहीं हो सकती है। तो ये चीज़ इसके बारे में आप लोग ध्यान रखना। बाकी अब हम लोग थोड़ा सा थ्योरी पोर्शन डिस्कस करते हैं। जैसे कि जो हमारी citric acid cycle है इसको यहाँ पे डिस्कवर किया था हमारे सर हैंस क्रेब्स ने, और इसीलिए हम लोग जो है इसको जो है Krebs Cycle के नाम से भी जानते हैं, यानी citric acid cycle को हम लोग यहाँ पे Krebs Cycle के नाम से भी जानते हैं। और Krebs Cycle यहाँ पे किसके नाम पे पड़ा है, सर हैंस क्रेब्स के नाम पे, ठीक है। और उसके बाद बात करें तो the another name of citric acid cycle और Krebs cycle is T C A cycle. अब देखो यहाँ पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो हमारी citric acid cycle है इसको एक तो हम लोग यहाँ पे Krebs Cycle के नाम से जानते हैं, और इसका एक और नाम भी होता है जो कि होता है हमारे यहाँ पे TCA cycle. अब TCA का फुल फॉर्म क्या होता है, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। अब इसको यहाँ पे ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल क्यों बोलते हैं, तो अभी हम लोग जब यहाँ पे इसकी पूरी साइक्लिक प्रोसेस देखेंगे तब आप लोग को इसके बारे में पता चलेगा, ठीक है।
एंड, uh, उसके बाद हम लोग बात करें the citric acid cycle occurs inside mitochondria and generates a high amount of chemical energy. अब यहाँ पे ये हमारा एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। यहाँ पे देखो कल हम लोगों ने क्या देखा था, कल हम लोगों ने देखा था जो हमारी ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस है ये हमारी किसके अंदर हो रही थी, ये हमारी हो रही थी सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर। देखो ध्यान से समझना। और यहाँ पे क्या हो रहा था, इसीलिए जो हमारा ग्लाइकोलिसिस है ये हमारे बॉडी के सभी सेल्स में देखने को मिलता है, ऑल सेल्स। क्योंकि क्या होता है कि देखो सेल के अंदर मान लो कुछ हो चाहे ना हो, पर साइटोप्लाज्म जरूर होता ही होता है। इसीलिए हमारी जो ग्लाइकोलिसिस है ये तो हमारी बॉडी की सभी टाइप की सेल में देखने को मिल जा रही थी। लेकिन अब अगर हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं अपने जैसे कि citric acid cycle के बारे में, citric acid cycle की, तो यहाँ पे ये देखो क्या हो रहा है, ये हमारी साइटोप्लाज्म के अंदर नहीं हो रही है बल्कि ये हमारे सेल के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रही है। तो अब अगर हम लोग बात करें तो अगर मान लो हमारी बॉडी की कोई सेल है जिसके अंदर हमारा माइटोकॉन्ड्रिया नहीं प्रेजेंट है, तो वहाँ पे हमें जो है citric acid cycle की प्रोसेस नहीं देखने को मिलेंगी। लेकिन वहाँ पे भी हमारा ग्लाइकोलिसिस होगा क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया भले ना हो सेल के अंदर, लेकिन साइटोप्लाज्म होता ही होता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करें तो जो हमारी आरबीसी हो गई उसके अंदर होता है, ठीक है। तो और यहाँ पर देखो एक और चीज़ मेंशन है, generates a high amount of chemical energy. यहाँ पे देखो जो हमारी citric acid cycle है तो इसके अंदर हमें यहाँ पे बहुत सारी एनर्जी देखने को मिलती है। और एनर्जी किसके फॉर्म में होती है, एटीपी के फॉर्म में। यानी हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि जो citric acid cycle है इसके अंदर हमें बहुत सारा एटीपी देखने को मिलता है। तो कैसे मिलता है वो सारी चीज़ें अभी हम लोग साइकिल देखेंगे तब डिस्कस करेंगे। और जो हमारी citric acid cycle है, the citric acid cycle is nothing but the forward procedure of aerobic glycolysis pathway. तो वही चीज़ें हम लोगों ने स्टार्टिंग में बात करी कि जो हमारी एरोबिक ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस होती है तो उसी का आगे का पाथवे होता है हमारा यहाँ पे citric acid cycle. And the end product of aerobic glycolysis pathway pyruvate is converted into acetyl coenzyme A which starts the citric acid cycle. देखो हम लोगों ने क्या देखा कि जो हमारा ग्लूकोज जो पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा था तो पायरुवेट ही हमारा citric acid cycle में यहाँ पे स्टार्ट करने वाला है। लेकिन यहाँ पे देखो अभी चलो इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखो ये जो हमारा पायरुवेट है, देखो अभी नहीं भी समझ में आ रहा है तो ज़्यादा परेशान मत होना, बाकी सिंपली समझिए जो पायरुवेट है ना ये सबसे पहले हमारा कन्वर्ट होगा एसिटिल को एंजाइम ए में, और ये जो हमारा एसिटिल को एंजाइम है ये फाइनली हमारा जो है citric acid cycle में इंटर करता है, या फिर कह सकते हो कि citric acid cycle को स्टार्ट करने का काम करता है। देखो अभी ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, अभी हम लोग साइकिल देखेंगे तो आप लोग बहुत आसानी से समझ जाओगे, है ना। The citric acid cycle is the most important metabolic pathway for the energy supply to the body, as about 65 to 70% of ATP is synthesized in this cycle. तो देखो जैसा कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही बात करी कि जो हमारी citric acid cycle है इसके अंदर हमें बहुत सारा एनर्जी देखने को मिलता है, यानी हमारी बॉडी के अंदर जो टोटल एटीपी होता है उसका 65 टू 70% हमारा citric acid cycle के अंदर प्रोड्यूस होता है। तो इसीलिए ये हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट मेटाबॉलिक पाथवे हो जाता है।
और यहाँ पे हमारा जो citric acid cycle है तो इसके अंदर देखो आ, मतलब जैसे हमारी citric acid cycle है तो वो जब अभी होगी तो उसके अंदर मेनली होगा क्या, ये जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है ये हमारा जो है कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में जो है हम कह सकते हो ब्रेक हो जाएगा या फिर कन्वर्ट हो जाएगा। देखो अभी बस ये थोड़ा सा थ्योरी पार्ट है तो आप लोग समझ लो, बाकी अभी हम लोग बस साइकिल देखने ही जा रहे हैं तो उसमें आप लोग को सारी चीज़ें बहुत आसानी से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और the citric acid cycle occurs only in aerobic conditions, तो ये सारी चीज़ें ऑलरेडी हमें पता है। अब हम लोग यहाँ पे फाइनली देखते हैं अपने citric acid cycle को। तो बात करें हम लोग यहाँ पे अपने citric acid cycle के बारे में, तो जैसा कि हम लोगों ने देखा कि जो हमारा ग्लूकोज है ये हमारा किस में कन्वर्ट हो जाता है, पायरुवेट में। अब देखो ये हमारा citric acid cycle का पार्ट नहीं है, इसको बस मैंने थोड़ा सा आप लोग को समझाने के लिए बना दिया है। ये हमारे ग्लाइकोलिसिस का पार्ट है, जो हमारा ग्लूकोज यहाँ पे पायरुवेट में कन्वर्ट होता है। अब यहाँ पे देखो यहाँ से होती है हमारी स्टार्ट citric acid cycle. तो ये जो हमारा पायरुवेट है ये हमारा किस में कन्वर्ट हो जाता है, ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है एसिटिल को एंजाइम ए में। और यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे होता है हमारा एक कार्बन का लॉस, और यहाँ पे आ, क्या होता है, जो हमारा एनएडी है उससे हमारे एनएडीएच का प्रोडक्शन होता है। यहाँ पे देखो एक चीज़ ध्यान से समझना, जो हमारा पायरुवेट है ये हमारे कितने कार्बन का कंपाउंड रहा, ये हमारे तीन कार्बन का कंपाउंड था, और इस तीन में से भी हमारा देखो एक कार्बन लॉस हो गया। तो अब हमारा जो एसिटिल को एंजाइम है ये कितने कार्बन का कंपाउंड होगा, ये हमारे दो कार्बन का कंपाउंड होगा। और देखो यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो हमारा पायरुवेट था, तो यहाँ पे हमारे ग्लाइकोलिसिस में पायरुवेट के कितने मॉलिक्यूल बन रहे थे, हमारे दो मॉलिक्यूल बन रहे थे, यानी यहाँ पे हमारे एसिटिल कोएंजाइम के भी कितने मॉलिक्यूल होंगे, हमारे दो मॉलिक्यूल होंगे। और अभी जो हम लोग पूरी साइकिल देख रहे हैं ये हमारी सिर्फ एक मॉलिक्यूल के लिए यहाँ पे वैलिड है, और यहाँ पे मॉलिक्यूल होते कितने हैं, दो, यानी कि ये जो हमारी पूरी साइकिल है ये हमारी आप कह सकते हो कि दो बार होती है हमारे दो एसिटिल कोएंजाइम के लिए, एक मतलब पूरी हमारी एक जो है ग्लूकोज के लिए। तो यहाँ पे हम लोग एक चीज़ समझ गए कि जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है ये हमारा कितने कार्बन का कंपाउंड है, ये हमारे दो कार्बन का कंपाउंड है। बिल्कुल अपने दिमाग में इस चीज़ को क्लियर रखना। अब यहाँ पे होगा क्या, ये जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है ये हमारा रिएक्ट करेगा ऑक्जेलो एसिटेट से, और यहाँ पे किस में कन्वर्ट हो जाएगा, सिट्रेट में, और यहाँ से होती है हमारी स्टार्ट citric acid cycle. देखो इसीलिए इसको यहाँ पे citric acid cycle बोलते हैं, क्योंकि इसका जो पहला प्रोडक्ट है ये हमारा क्या होता है, ये हमारा सिट्रेट होता है, या फिर इसी को आप लोग जो है सिट्रिक एसिड भी बोल सकते हो। देखो यहाँ पे पायरुवेट को आप लोग पायरुविक एसिड भी बोल सकते हो, सिट्रेट को सिट्रिक एसिड, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ पे चूंकि हमारा citric acid cycle का पहला प्रोडक्ट होता है सिट्रेट या फिर सिट्रिक एसिड, इसीलिए इसको हम लोग यहाँ पे citric acid cycle बोलते हैं। और स्टार्टिंग में हम लोगों ने क्या देखा था कि जो हमारी citric acid cycle है इसको हम लोग टीसीए यानी कि ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल भी बोलते हैं। तो उसको क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो हमारा सिट्रेट है तो इसका आप लोग यहाँ पे केमिकल स्ट्रक्चर अपने बुक्स में या फिर गूगल पर सर्च करके देख सकते हो। तो यहाँ पे हमें जो है तीन कार्बोक्सिलिक एसिड के ग्रुप देखने को मिलते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या होता है, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल।
तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पे समझ गए। अब यहाँ पे ध्यान से सुनना, हमारा एसिटाइल कोएंजाइम में कितने कार्बन का कंपाउंड था, दो कार्बन का। और ये जो हमारा ऑक्सैलो एसिटेट है ये हमारे कितने कार्बन का कंपाउंड होता है, ये होता है हमारे चार कार्बन का कंपाउंड। तो चार प्लस दो तो हमारा क्या होता है, जो हमारा सिट्रेट बनता है ये हमारे फिर से कितने कार्बन का कंपाउंड होता है, छः कार्बन का कंपाउंड। यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखना, एसिटाइल कोएंजाइम में कितने कार्बन, दो कार्बन, ऑक्सैलो एसिटेट में कितने, चार कार्बन, और सिट्रेट में कितने, दो प्लस चार, ये दोनों कंबाइन करके यहाँ पे क्या बना है, सिट्रेट। तो सिट्रेट में कितने, छः कार्बन, समझ गए। अब ये जो हमारा सिट्रेट है ये हमारा जो है किस में कन्वर्ट हो जाता है, आइजोसिट्रेट में। और ये हमारा क्या होता है, ये हमारे सिट्रेट का एक टाइप का आइसोमर होता है। और यहाँ पे एंजाइम हमारा कौन सा होता है, एकोनिटेस। देखो यहाँ पे बिल्कुल सिंपली समझो, ये जो हमारे एंजाइम्स हैं इसको हम लोगों ने बाहर की तरफ दर्शाया हुआ है, जो भी हमारा सर्कल है कह सकते हो, हमारी साइकिल है। और यहाँ पे जो भी आ, हमारा एनर्जी का प्रोडक्शन है उसको हम लोगों ने साइकिल के अंदर दिखाया हुआ है, तो आप लोग ताकि कंफ्यूजन हो, बहुत ही सिंपल है। तो जो हमारा सिट्रेट है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आइसोसिट्रेट में। अब ये जो हमारा आइसोसिट्रेट है, ध्यान से सुनना, ये हमारा फिर से क्या करेगा, एक कार्बन को लॉस करेगा, और किसकी प्रेजेंस में, आइसोसिट्रेट डीहाइड्रोजिनेस की प्रेजेंस में। और होगा क्या, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अल्फा कीटोग्लूटारेट में। तो अब यहाँ पे ध्यान से सुनना, जो हमारा सिट्रेट था ये कितने कार्बन का कंपाउंड था, छः कार्बन का। तो आइसोसिट्रेट ये भी छः कार्बन का ही होगा क्योंकि इसी का आइसोमर है। लेकिन अब इसने क्या किया, एक कार्बन को लूज कर दिया और क्या बना लिया, अल्फा कीटोग्लूटारेट। तो ये कितने कार्बन का कंपाउंड होगा, ये होगा हमारा पाँच कार्बन का कंपाउंड। ठीक है, बहुत ही सिंपल है यार, छः था एक लॉस कर दिया फिर से पाँच बचा। और यहाँ पे देखो हमारा फिर से जो है एक एन ए डी एच का प्रोडक्शन हो रहा है। देखो इस चीज़ को भी ध्यान रखते चलना, अभी इसी से हम लोग जो है अपनी ए टी पी को कैलकुलेट करेंगे। अब ये जो हमारा अल्फा कीटोग्लूटारेट है, अब ये फिर से हमारा जो है एक कार्बन को लॉस करेगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सक्सिनिल को एंजाइम में। और ये हमारा कितने कार्बन का कंपाउंड होगा, ये हमारा फिर से जो है चार कार्बन का कंपाउंड बन जाएगा। क्यों, क्योंकि दो कार्बन यहाँ पे देखो लॉस हो गए, है ना। अच्छा यहाँ पे देखो स्टार्टिंग में ही हम लोगों ने क्या देखा था कि जो हमारा citric acid cycle है उसका मेजर इवेंट क्या होता है, जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है ये हमारे दो कार्बन, दो सी ओ टू ग्रुप को लॉस करता है, यही हमारा मेजर इवेंट होता है। और यहीं पे देखो यही चीज़ें तो हो रही हैं। एट लास्ट में जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है इसने क्या किया, इसने यहाँ पे दो सी ओ टू ग्रुप को लॉस कर दिया। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा सक्सिनिल कोएंजाइम है ये हमारा सक्सिनिल को एंजाइम है सिंथेस की प्रेजेंस में। अच्छा यहाँ पे देखो हमारा फिर से जो है एक एन ए डी एच का प्रोडक्शन हो रहा है। तो जो हमारा सक्सिनिल कोएंजाइम है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये हमारा कन्वर्ट हो जाएगा सक्सीनेट में। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, अब यहाँ पे हमारे जीडीपी से जीटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है। अब ये जीटीपी क्या नहीं बना है, तो देखो जीटीपी कुछ नहीं है। देखो एटीपी क्या होता है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और एडेनोसिन क्या होता है, एडेनोसिन हमारा एक टाइप का नाइट्रोजनस बेस ही तो होता है। तो हम लोगों ने क्या देखा था कि जो हमारे नाइट्रोजनस बेस है वो हमारे पांच टाइप के होते हैं। तो उसी में से जब देखो एक हमारा एडेनोसिन था और उसी में से एक हमारा यहाँ पे ग्वानिन था, याद है आप लोग को, ग्वानो सॉरी यहाँ पे ग्वानिन था हमारा नाइट्रोजनस बेस और ग्वानोसिन हमारा हो जाएगा यहाँ पे हमारा न्यूक्लियोसाइड हो जाएगा, ठीक है। देखो ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, सिंपली समझो कि यहाँ पे एटीपी होता है हमारा एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट और जीटीपी होता है हमारे यहाँ पे ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट। और यहाँ पे एक चीज़ आप लोग समझो कि जो हमारा जीटीपी है ये हमारा लगभग एटीपी के बराबर ही होता है, यानी कि ये हमारा एटीपी के इक्विवेलेंट ही होता है। इसीलिए हम लोग यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि यहाँ पे जीटीपी के बजाय हमारा एटीपी का ही प्रोडक्शन हो रहा है, क्योंकि जीटीपी हमारा एटीपी के बराबर ही होता है। देखो अभी आगे चल के हम लोग जब कैलकुलेशन देखेंगे एनर्जी की तब हम लोग इसको अच्छे से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो मेनली हमारे यहाँ पे क्या हुआ, हमारा सक्सीनेट का फॉर्मेशन हुआ। अब यहाँ पे जो हमारा सक्सीनेट है ये हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, फ्यूमरेट में। और यहाँ पे कौन सा एंजाइम है, सक्सिनिल डीहाइड्रोजनेस, यानी कि हाइड्रोजन का यहाँ पे लॉस हो रहा है। और यहाँ पे देखो हमारा क्या हो रहा है, अब हमारा एफ ए डी से F A D H two का प्रोडक्शन हो रहा है। अब ये हमारा N A D, N A D H तो चलो समझ गए थे कोएंजाइम है। अब ये F A D H two क्या है, तो ये भी हमारा एक टाइप का कोएंजाइम ही है। और यहाँ पे देखो हमारा जो एन ए डी एच था इसके अंदर कितने ए टी पी थे, तीन ए टी पी। अब ये जो हमारा F A D H two है इसके अंदर कितने ए टी पी होंगे, इसके अंदर होते हैं हमारे दो ए टी पी। तो अभी हम लोग जब एनर्जी कैलकुलेशन करेंगे तो बिल्कुल अच्छे से देख लेंगे। और ये जो हमारा फ्यूमरेट है ये हमारा फ्यूमरेस की प्रेजेंस में किस में कन्वर्ट हो जाता है, मैलेट में, ठीक है। और मैलेट हमारा जो है मैलेट डीहाइड्रोजनेस की प्रेजेंस में फिर से किस में कन्वर्ट हो जाता है, ऑक्सैलो एसीटेट में। और यहाँ पे देखो ये हमारी क्या है, ये हमारी एक साइकिल है। और साइकिल क्या होता है, साइकिल हमेशा चलती रहती है। देखो एक चीज़ समझो, साइकिल एक हमारी साइक्लिक प्रोसेस होती है, वो हमारी ऐसी प्रोसेस होती है जो कि नॉन स्टॉप होती है, यानी कि वो हमेशा चलती रहती है। यहाँ पे देखो क्या हुआ, हमारा ऑक्सैलो एसीटेट चार कार्बन का कंपाउंड था, इसने हमारे दो कार्बन कंपाउंड के साथ जो है कंबाइन किया और क्या बनाया, सिट्रेट, जो कि छः कार्बन था। और इस छः कार्बन ने फिर से क्या किया, देखो हमारे दो कार्बन फिर से लॉस कर दिए और फिर से चार कार्बन में कन्वर्ट हो गया, और यही चार कार्बन बदलते बदलते फिर से हमारा ऑक्सैलो एसीटेट में बदल गया। तो देखो यही सारे होते हैं हमारे यहाँ पे, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। आप लोग को क्या करना है, आप लोग को ये करना है कि देखो ये जो हमारे प्रोडक्ट हैं, यानी कि मेनली हमारे ये देखो ये जो आठ है, एक दो तीन चार इधर, एक दो तीन चार इधर, इन चारों का नाम याद कर लो। अब ये जो हमारे एंजाइम है ये हमारे इसी के ऊपर तो बने हैं। देखो सिट्रेट में हम देखो सिट्रेट से पहले क्या है, सिट्रेट सिंथेस, यानी सिट्रेट की सिंथेसिस हो रही है तो सिट्रेट सिंथेस हो गया। और फिर सिट्रेट से हमारा आइसोसिट्रेट, तो हमारा एकोनिटेस, चलो इसको थोड़ा सा याद कर लेना। अब देखो आइसोसिट्रेट से जब अल्फा कीटोग्लूटारेट बन रहा है तो यहाँ पे एंजाइम कौन सा है, आइसोसिट्रेट डीहाइड्रोजनेस। यानी कि देखो कितना सिंपल है, यही इसी को लिख के और उसके बाद डीहाइड्रोजनेस लगा देना है। और फिर यहाँ पे भी देखो वही चीज़ है, अल्फा कीटोग्लूटारेट लिखना है और डीहाइड्रोजनेस लगा देना है, फिर सक्सिनिल कोएंजाइम लिखना है, सिंथेस लगा देना है, फिर सक्सीनेट यहाँ पे लिखना है और डीहाइड्रोजनेस लगा देना है, और फ्यूमारेट में क्या फ्यूमारेस लिखना है। कितना सिंपल है। मैलेट में क्या लिखना है, मैलेट डीहाइड्रोजनेस। तो काफ़ी सिंपल है, आप लोग यहाँ पे याद कर सकते हो।
और यहाँ पे देखो एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हमारी citric acid cycle है, तो मेनली हमारी citric acid cycle हमारी सिर्फ इतनी सी है। ये जो हमारी आठ आप लोग को प्रोडक्ट दिख रहे हैं यही हमारी मेन citric acid cycle है। ये जो ऊपर की चीज़ें हैं ये हमारी citric acid cycle में एक्चुअल में इंक्लूड नहीं होती है, लेकिन अभी हम लोग जब एनर्जी कैलकुलेशन करेंगे तो हम लोग को इसको भी यहाँ पे इंक्लूड करना पड़ता है ताकि हमारा जो एनर्जी कैलकुलेशन है वो थोड़ा सा सही तरीके से हो सके। तो I hope कि आप लोग यहाँ पे इस चीज़ को समझ गए होंगे। अब देखो जो हमारी steps of citric acid cycle है तो उसमें हम लोग को क्या करना है, उसमें हम लोग को यही आठों स्टेप को जो है एक एक करके एक्सप्लेन कर देना है। यानी पहले स्टेप में क्या हो रहा है कि हमारा एसिटिल कोएंजाइम है सिट्रेट में कन्वर्ट हो रहा है, तो उसी को थोड़ा सा अपने लैंग्वेज के फॉर्म में आप लोगों को लिखना है। तो चलो थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। तो बात करें हम लोग यहाँ पे अपने steps of citric acid cycle के बारे में, तो देखो वही जो हमारे आठ स्टेप हैं उसी को हम लोगों ने थोड़ा सा लैंग्वेज के फॉर्म में एक्सप्लेन कर दिया है। जैसे कि स्टेप वन में क्या हो रहा था, in the first step the acetyl coenzyme reacts with oxaloacetate to form citrate, जो कि हमारा छः कार्बन का कंपाउंड था। और in the second step citrate undergoes isomerization to form isocitrate in the presence of aconitase. देखो बहुत ईजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है, तो बिल्कुल आराम से आप लोग इसको जो है पढ़ के समझ सकते हो। जैसे कि बात करें हम लोग यहाँ पे अपने स्टेप थ्री की, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, in the third step a CO2 group is removed or released from isocitrate and it is converted into alpha ketoglutarate in the presence of isocitrate dehydrogenase। देखो वही चीज़ तो है कि हमारा आइसोसिट्रेट, जो हमारा यहाँ पे आइसोसिट्रेट है ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है, अल्फा कीटोग्लूटारेट। और यहाँ पे क्या हो रहा है, एक कार्बन रिमूव हो जा रहा है और हमारा एंजाइम कौन सा है, आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजनेस। इसी तरीके से देखो लिखना है, in the fourth step one more CO2 group is release from alpha ketoglutarate and succinyl coenzyme is formed in the presence of alpha ketoglutarate dehydrogenase। देखो कितना इजी लैंग्वेज में आप लोग बहुत आराम से लिख सकते हो। जैसे कि स्टेप फिफ्थ की बात करें तो फिफ्थ स्टेप में क्या हो रहा है, सक्सिनिल कोएंजाइम में कन्वर्ट हो रहा है सक्सिनेट में in the presence of succinyl coenzyme synthase. और यहाँ पे हमारा एक G D P G T P में कन्वर्ट हो जा रहा है। और उसके बाद सिक्स स्टेप में क्या हो रहा है, सक्सीनेट कन्वर्ट हो रहा है फ्यूमारेट में in the presence of succinate dehydrogenase. Molecule कौन सा है, F A D H two form हो रहा है। और सेवन्थ स्टेप में हमारा फ्यूमरेट फाइनली मैलेट में कन्वर्ट हो जा रहा है, एंजाइम कौन सा है हमारा फ्यूमरेस। और एट्थ स्टेप में क्या हो रहा है, in the last step malate is again converted into oxaloacetate in the presence of malate dehydrogenase and Krebs cycle continues. अब देखो जो हमारे ग्लाइकोलिसिस का पाथवे था तो उसमें भी बिल्कुल आप लोग जो है इस तरीके की स्टेप बना के बहुत अच्छे से लिख सकते हो, ये काफ़ी थोड़ा सा अच्छा भी लगता है। और उसमें हमारी दस स्टेप थी, इसमें हमारी आठ स्टेप हैं, तो उसमें भी आप लोग यहाँ पे दसों स्टेप को एक एक करके एक्सप्लेन कर सकते हो। और फाइनली हम लोग बात करें अपने energetics of Krebs cycle के बारे में, यानी कि यहाँ पे देखो एनर्जेटिक्स का मतलब क्या होता है कि जो हमारी Krebs Cycle है उसके अंदर कितने एटीपी प्रोड्यूस हो रहे हैं उसको टोटली कैलकुलेट करना। तो यहाँ पे देखो सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाती है कि although conversion of pyruvate into acetyl coenzyme A is not actually the part of Krebs cycle but for energy calculation we also include this part. देखो यहाँ पे जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है जो हमारा यहाँ पे पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा था, ये हमारे एक्चुअल में पूछो तो Krebs Cycle का पार्ट है नहीं, लेकिन फिर भी एनर्जी कैलकुलेशन में हम लोग इसको यहाँ पे यूज कर लेते हैं।
अब यहाँ पे देखो अगर हम लोग टोटल एटीपी की बात करें तो जब हमारा पायरुवेट यहाँ पे एसिटाइल कोएंजाइम में से कन्वर्ट हो रहा था तो क्या हो रहा था, हमारा एक एनएडीएच का फॉर्मेशन हो रहा था। देखो ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे साइकिल पहले बना लेना, फिर देखना, तब ज़्यादा अच्छे समझ में आएगी, ठीक है। पायरुवेट पहले किस में कन्वर्ट हो रहा है, एसिटाइल कोएंजाइम में, और यहाँ पे एक एनएडीएच प्रोड्यूस हो रहा था, और एक एनएडीएच में कितने एटीपी होते हैं, तीन एटीपी। तो यहाँ पे एटीपी कितने हमारे, तीन। अब ये जो हमारा आइसोसिट्रेट है, देखो जब हमारा आइसोसिट्रेट अल्फा कीटोग्लूटारेट में कन्वर्ट हो रहा था तो क्या हो रहा था, फिर से हमारा एनएडीएच प्रोड्यूस हो रहा था और फिर से हमारे तीन एटीपी। और फिर अल्फा कीटोग्लूटारेट जब सक्सिनिल कोएंजाइम में कन्वर्ट हो रहा था तब भी हमारा एक एनएडीएच प्रोड्यूस हो रहा था। फिर जब हमारा सक्सिनिल कोएंजाइम में सक्सिनेट में कन्वर्ट हो रहा है तब हमारा क्या हो रहा है, एक जीटीपी प्रोड्यूस हो रहा है, और एक जीटीपी में हमारे कितने एटीपी, एक एटीपी, क्योंकि ये दोनों लगभग इक्विवेलेंट होते हैं। और जो हमारा सक्सिनेट है जब ये फिर से हमारा फ्यूमरेट में कन्वर्ट हो रहा है तो हमारे एफ ए डी एच टू का प्रोडक्शन हो रहा था, और एफ ए डी एच टू में कितने एटीपी होते हैं, दो एटीपी। और मैलेट में हमारे कितने एटीपी होते हैं, और मैलेट जब ऑक्जेलो एसिटेट में कन्वर्ट हो रहा है फाइनली तो हमारा एक एनएडीएच फिर से प्रोड्यूस हो रहा है, और उसके अंदर कितने एटीपी, तीन एटीपी। अच्छा यहाँ पे देखो हम लोग ये कैलकुलेशन उस हिसाब से कर रहे हैं जब हम लोग ये मान रहे हैं कि एक एनएडीएच में तीन एटीपी होते हैं। देखो जनरली गूगल में भी आप लोग सर्च करोगे तो आप लोग को यही देखने को मिलेगा कि एनएडीएच के अंदर तीन एटीपी और एफ ए डी एच टू के अंदर दो एटीपी। लेकिन कुछ कुछ बुक्स में आप लोग को इस तरीके से भी देखने को मिलता है कि जो हमारा एनएडीएच है उसके अंदर टू पॉइंट फाइव एटीपी और एफ ए डी एच टू के अंदर वन पॉइंट फाइव एटीपी। तो अगर वो कैलकुलेशन करोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेशन अलग हो सकती है, लेकिन हम लोग थोड़ा सा जो गूगल और स्टैंडर्ड बुक्स में है तो उस हिसाब से कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग इन सबको कैलकुलेट करें तो यहाँ पे देखो तीन प्लस तीन प्लस तीन कितना हो गया, नाइन, नाइन प्लस वन टेन, और ten plus two twelve, twelve plus three fifteen. यानी कि अगर हम लोग नेट एटीपी की बात करें तो नेट एटीपी हमारा Krebs Cycle के अंदर कितना प्रोड्यूस हो रहा है, फिफ्टीन। लेकिन अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि देखो जो हमारी Krebs Cycle थी, हम लोगों ने क्या देखा कि हमारी Krebs Cycle जो पूरी की पूरी है वो एक बार में सिर्फ एक ही एसिटिल कोएंजाइम के लिए होती है, और हमारे एसिटिल कोएंजाइम में कितने होते हैं, दो होते हैं, क्योंकि हमारा पायरुवेट कितना होता है, हमारा दो पायरुवेट होता है। ये चीज़ें हम लोगों ने ग्लाइकोलिसिस में बहुत अच्छे से देखी थी। तो ये जो हमारा फिफ्टीन एटीपी निकला है ये हमारा सिर्फ और सिर्फ एक पायरुवेट के मॉलिक्यूल के लिए निकला है। तो हमारे होते कितने, हमारे दो होते हैं। Since here are two molecules of pyruvate or acetyl coenzyme A, hence the total ATP formed in Krebs cycle is equal to fifteen into two is equal to thirty। ठीक है, तो ये चीज़ काफ़ी ध्यान देने वाली बात है कि अगर हम लोग टोटली बात करें तो Krebs Cycle में हमारे थर्टी एटीपी प्रोड्यूस होते हैं, और देखो थर्टी एक कितना बड़ा नंबर है, इसीलिए हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखा कि ये हमारा जो है एक मेजर ग्लाइकोलिसिस पाथवे होता है जिसमें बहुत सारा एनर्जी प्रोड्यूस होता है। And if we talk about total ATP produced by one glucose molecule, अब देखो अगर मान लो हम लोग बात करें कि एक जो हमारा ग्लूकोज होता है वो टोटल एटीपी देता कितने हैं हमारे मेटाबॉलिज्म के थ्रू, तो यहाँ पे देखो हमारा ग्लूकोज सबसे पहले किस में जाता है, सबसे पहले ग्लाइकोलिसिस में जाता है, और ग्लाइकोलिसिस के बाद Krebs Cycle में। तो ग्लाइकोलिसिस के अंदर कितने एटीपी प्रोड्यूस हो रहे थे, कल हम लोगों ने देखा था कितने, देखो टोटल दस हो रहे थे अगर टोटल की बात करें, लेकिन दो हमारे यूज हो जा रहे थे। तो अगर हम लोग नेट एटीपी की बात करें तो कितना, आठ एटीपी। तो आठ एटीपी अगर हम लोग total ATP from one glucose की बात करें तो वो किसके बराबर हो जाएगा, ATP produced in glycolysis plus ATP produced in Krebs cycle. तो ग्लाइकोलिसिस में नेट एटीपी कितना, आठ, इसमें नेट एटीपी कितना, थर्टी, टोटल कितना हो गया थर्टी एट एटीपी, यानी एक ग्लूकोज हमारा थर्टी एट एटीपी को प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पे ये जो है हमारा एक एनर्जी का कैलकुलेशन हो जाता है। एंड अब हम लोग यहाँ पे फाइनली थोड़ा सा अपने Krebs Cycle के इंपॉर्टेंस के बारे में भी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अपने significance of citric acid cycle के बारे में, तो यहाँ पे देखो it is the major source of energy for body. यहाँ पे यानी कि हम लोगों ने देखा ही है कि कितनी सारी एटीपी प्रोड्यूस हो रही है, तो बहुत मेजर सोर्स होता है। और उसके बाद ये हमारा फाइनल कॉमन ऑक्सीडेटिव पाथवे होता है। देखो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो हमारा ऑक्सीडेशन की स्टेप होती है हमारे, तो वो हमारी फाइनली इसी के अंदर होती है। देखो फर्स्ट किस में होता है, फर्स्ट हमारी ग्लाइकोलिसिस के अंदर होती है। हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा भी था कि फर्स्ट स्टेप हमारा ग्लाइकोलिसिस होता है, फाइनल स्टेप हमारा Krebs Cycle होता है। During citric acid cycle complete oxidation of acetyl coenzyme occurs. देखो ये जो हमारा एसिटिल कोएंजाइम से यहाँ पे जो हमारा कार्बन सी ओ टू ग्रुप को लूज कर रहा था और यहाँ पे हमारा वाटर मॉलिक्यूल्स का भी एडिशन हो रहा था और रिमूवल हो रहा था, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हमारी जो है कंप्लीट ऑक्सीडेशन करवा रही थी, तो वही चीज़ है। और जो हमारा एक्सेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट है इज कन्वर्टेड इनटू फैट। अब देखो जो हमारी citric acid cycle है इसमें जो हमारा बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है वो हमारा अगर मान लो ज़्यादा हो रहा है तो वो हमारा फैट में कन्वर्ट हो जाता है। और it also helps in the synthesis of non essential amino acids. तो जो हमारे नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं, यानी कि जिनको हमें बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं होती, हमारी बॉडी में ऑलरेडी होते हैं, तो उनकी सिंथेसिस भी हमारी जो है हमारे citric acid cycle जो है काफ़ी हेल्पफुल होता है। अब कैसे होता है तो जब हम लोग यहाँ पे इसको पढ़ेंगे तब देखेंगे, ठीक है। And high amount of ATP generated हमें पता है। It is amphibolic in nature. देखो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एम्फीबोलिक क्या होता है, देखो सबसे पहले ये समझो जो हमारा मेटाबॉलिज्म है, तो मेटाबॉलिज्म के अंदर हमारे यहाँ पे दो स्टेप होती है। एक होती है हमारे यहाँ पे कैटाबॉलिज्म और एक होती है हमारे यहाँ पे एनाबॉलिज्म, ठीक है। तो मेनली अभी देखो हम लोग जितना भी देख रहे हैं वो हमारा कैटाबॉलिज्म का ही एग्जांपल है। कैटाबॉलिज्म में होता क्या है, हमारा एक कोई बड़ा सा मॉलिक्यूल यहाँ पे जो है छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में ब्रेक हो जाता है। और एनाबॉलिज्म में क्या होता है, हमारा छोटे छोटे मॉलिक्यूल मिलके जो है एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाता है। अब ये देखो जो हमारी citric acid cycle है इसमें हमारा कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों प्रोसेस हो रही है। तो जब ये दोनों हो रही है तो इसको हम लोग कंफाइंड फॉर्म में क्या बोलते हैं, एम्फीबोलिज्म, ठीक है, एम्फी एम्फीबोलिक। तो यहाँ पे हमारा कैटाबॉलिज्म भी होता है, एनाबॉलिज्म भी होता है। अब कैसे होता है तो इतना डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है, बाकी सिंपली समझो एम्फीबोलिक होता है। और यहाँ पे fat is burn on the wick of carbohydrate. तो देखो यहाँ पे क्या बता रहा है कि जो भी हमारी बॉडी के अंदर एक्स्ट्रा फैट होता है वो यहाँ पे बर्न हो जाता है, कहाँ पे, विक ऑफ कार्बोहाइड्रेट। और कार्बोहाइड्रेट का विक क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट का विक होता है हमारा ऑक्जेलो एसिटेट। ऑक्जेलो एसिटेट देखो हमारा क्या था, ये जो हमारा फर्स्ट स्टेप था जहाँ पे हमारा जो है एसिटिल कोएंजाइम है ये हमारा ऑक्जेलो एसिटेट के साथ ही तो कंबाइन कर रहा है, जो हमारा फोर कार्बन कंपाउंड है जिसकी वजह से हमारी citric acid cycle स्टार्ट होती है। तो यहीं पे हमारा जो एक्सेस फैट है वो भी यहाँ पे बर्न हो जाता है। तो ये था हमारे यहाँ पे citric acid cycle. I hope कि आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे। कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट करके बताना, और मिलते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.